Hello student, myself Kuldeep sir. Today I have come with my 15th lecture video which is related to computer. Previous class we have completed chapter 2 window 10. हमने चैप्टर टू में विंडो टेन चैप्टर कंप्लीट कर दिया है, पढ़ा दिया है हमने। और उसके बाद मैं इसमें आपको क्वेश्चन आंसर भी आ, हमने बताया है आपको। Question number one filling the blanks मैंने कंप्लीट कर दिया। आ, उसके बाद हमने टिक द करेक्ट बताया। फिर हमने आपको थ्री में ट्रू फॉल्स है इसको भी मैंने सॉल्व कर दिया। और मैच द फॉलोइंग भी हमने सॉल्व किया। मैंने बताया भी कि आपको कैसे फेयर करना है, इसको चैप्टर लिखना है, लेक्चर नंबर लिखना है, डेट डालना है। उसके बाद क्वेश्चन को फोर नंबर से आपको फेयर में उतारना है, फोर से। ओके, फोर नंबर में कैसे करना है, जो राइट साइड में लिखा हुआ है उसको लेफ्ट साइड में लिख देना है और इसका आंसर इसके सामने लिख देना है। जैसे इसमें है कि मैच द फॉलोइंग फोर नंबर की बात कर रहे हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर वन के राइट साइड में देखिए लिखा हुआ है collection of files stored in a disk. जिस जिस डिस्क में हम फाइल को कलेक्ट करके रखते हैं, स्टोर करके रखते हैं, उसको क्या कहा जाता है, तो फोल्डर कहा जाता है। तो इसके सामने हम फोल्डर लिख देंगे। ओके, इसी तरह से सभी जो ये लिखा हुआ है इसको आप लेफ्ट साइड में लिख दो और इसके सामने इसका जो सही आंसर है उसको नोट कर दो। आपको मैच नहीं करना है, मिलाना नहीं है, डायरेक्ट इसके सामने आंसर लिख देना है। ओके, ये वर्क आपको होना चाहिए, आपको नोटबुक में आपको करना ही है। ओके, फोर नंबर को कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद फाइव नंबर में हमने लेक्चर नंबर फोर्टीन में फोर्टीन लेक्चर नंबर में हमने आपको इसके क्वेश्चन नंबर फाइव का क्वेश्चन नंबर ए और बी को मैंने सॉल्व करा दिया, लिखा दिया इसका आंसर। आज हम इसके क्वेश्चन नंबर सी को देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सी में हमारा है फाइव का सी नंबर आप देख सकते हैं बुक में, how do you create a file, give steps. आप नोटबुक साथ में लेकर के बैठो, पेन लेकर के बैठो, आप बुक लेकर के बैठो, जो भी चैप्टर पढ़ाया जाता है, जहाँ पर जिस पर्सन को पढ़ाया जाता है उस चीज़ को आप बुक में ओपन करके रखो, हाथ में पेन रखो, अपना कॉपी सामने रखो, फेयर कॉपी, जो भी चीज़ अभी लिखाया जा रहा है इसको उसी समय का लिख डालो। इसके लिए अलग से समय मत, अलग से समय इसके लिए मत छोड़ो, उस समय लिख डालो और उसको बुक में से उसको पढ़ो और उसे याद करने की कोशिश करो, और याद हो जाए तो उसे फिर रफ कॉपी में बार बार लिखने का अभ्यास करो ताकि आपको हमेशा के लिए वो चीज़ याद हो जाए, आप भूलो नहीं। ये प्रैक्टिस करो, ये घर में, ये आपका वर्क है। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो फिर आप टर्म और यूनिट के एग्ज़ाम में आप नहीं लिख पाओगे, फिर आपका रिजल्ट ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप जो भी याद करते हो उसको घर में रफ कॉपी पर प्रैक्टिस करो, लिखने का अभ्यास करो। जो भी क्वेश्चन आंसर रटते हो उसको कॉपी, रफ कॉपी में भी आ, उसको बार बार लिखो ताकि आपको याद रहे। वो चाहे फिलिंग द ब्लैंक्स हो, चाहे मैच द फॉलोइंग हो, या ट्रू फॉल्स हो, या आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन हो, जो कुछ भी हो उसको आप डेफिनेटली निश्चित रूप से याद करने के बाद उसको बार बार लिखने का अभ्यास करो, तभी वो आपके पास रह पाएगा। अदरवाइज आप उसको फिर भूल जाओगे। जो भी चैप्टर पढ़ाया जाता है उसमें जितना भी फुल फॉर्म है और भी जो कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ आपको बताए जाते हैं उसको निश्चित रूप से उसको आप नोटबुक में नोट करो और उसको याद करते चलो। नहीं याद होता है तो बार बार लिखने का अभ्यास करो, वो निश्चित रूप से याद हो जाएगा। ये आपका वर्क है, ये आपको होना ही चाहिए। अब हम फाइव का सी नंबर देखेंगे। How do you create a file, give steps. आपको क्वेश्चन दिया गया है कि फाइल को कैसे क्रिएट करेंगे, तैयार करेंगे, उसके लिए स्टेप क्या है उसको यहाँ दिया गया है। आंसर है to create a file follow the given steps. आप फाइल बनाओगे तो उसके लिए भी स्टेप है, जैसे फोल्डर बनाने के लिए स्टेप मैंने पिछले क्लास में बताया था, एक क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर बी, तो उसी तरह से यहाँ पे फाइल बनाना है। तो यहाँ दिया है कि ओपन आंसर स्टेप वन में लिखोगे, स्टेप वन यहाँ लिख दोगे, स्टेप वन, ठीक है। इस तरह से step two, step three, step four, step five, ठीक है। फाइव स्टेप में आपको ये फाइल बन जाएगा आपका। ये क्या है, फर्स्ट में ओपन वर्डपैड, वर्डपैड को ओपन करेंगे। Option number two, select the new file, type you want to click it, okay. Three, अब स्टेप थ्री में click on home, a window appears on the screen, ठीक है। और उसके बाद में स्टेप फोर में give a specific Name to the file and select the disk wherever you want to save. Name the specific name, उसके बाद नेम देना है, ठीक है, और उसको आपको कहाँ सेलेक्ट करना है, ठीक है, वहाँ पर आ, मतलब जहाँ पे उसको सेव करना चाहते हैं वहाँ पे आप उसको, आपको उस जगह को सिलेक्ट करना होता है। और फाइव नंबर में क्लिक ऑन सेव, और उसके बाद सेव बटन जो होता है, सेव ऑप्शन जो होता है उस पर क्लिक कर दो, आपका वो चीज़ वहाँ पे से, सेव हो गया, ठीक है। Now your file gets created या रेडी, ओके। इस तरह से आपका फाइल क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। इसको आप यहाँ से ध्यान से देख सकते हो। एक बार फिर से ये आंसर आपको बुक से है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और ये देखने के लिए आपको चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, फिर आपको मिल जाएगा। आप भी कर सकते थे, लेकिन आप चैप्टर पढ़ो तब आपको आंसर मिल जाएगा। ये अपने से भी आंसर लिखने का अभ्यास करो, उससे आपको पढ़ने में, याद करने में सुविधा रहेगा। और मैं तो अब सभी क्वेश्चन का आंसर लिखा रहा हूँ आपको, बट आप खुद से भी लिखने का अभ्यास करो, ओके। अब हम क्वेश्चन नंबर डी देखेंगे, इसी चैप्टर का क्वेश्चन नंबर डी देखेंगे। क्वेश्चन नंबर डी में हमारा है what do you know about wallpapers. मैंने बताया कि डेस्कटॉप पर जो बैकग्राउंड फिगर होता है उसको वॉलपेपर कहा जाता है, उसी को मैंने यहाँ पे लिख दिया answer. Image which, image I M A G E लिखा हुआ है। इमेज एक ही वर्ड है, आई थोड़ा अलग यहाँ लिखा गया लेकिन एक ही साथ लिखा गया है ये image, I M A G E, image which can, which can be seen, S double E N, seen on the desktop background, B A C K G R O U N D, of a computer screen is called a wallpaper. आप एक बार फिर से देख लीजिए, मैंने लिखा है कि image which can be seen on the desktop background of a computer screen is called a wallpaper. अब वॉलपेपर्स को आप चेंज कर सकते हो। आप मोबाइल चलाते हो उसमें आप देखते होंगे कि आप वॉलपेपर आप खुद से चेंज करते होंगे, उसी चीज़ के बारे में यहाँ पूछा जाता है। वही चीज़, वही सिस्टम कंप्यूटर में भी होता है, वहाँ भी आपको डिफरेंट वॉलपेपर्स रहते हैं, आप जो भी वॉलपेपर चाहो उसको सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ उसी के बारे में पूछ रहा है कि वो है क्या, वॉलपेपर है क्या, तो उसको मैंने लिखा है कि image which can be seen on the desktop background of a computer screen is called a wallpaper. Okay, इस तरह से आपका ये चैप्टर का क्वेश्चन आंसर क्या हो गया, समाप्त हो गया, the end. Okay, chapter two complete हो गया। अब इसके आ, इस चैप्टर के लास्ट में लैब एक्टिविटी दिया हुआ है। ये तो लैब का वर्क है, बट आप घर पे चाहो तो इसको करना है आपको। ये है कुछ नहीं, इसमें कुछ नहीं है, आपको हिंट्स दे देता हूँ यहाँ पे। ये लिखा है कि search the name in the world word grid first one is done for you. ये कहा जा रहा है कि इस पर जो है आप देख रहे हैं कि यहाँ पे डीप कलर से यहाँ पे कुछ डीप किया गया है कलर से, उसी तरह से ये विंडो को किया गया है, ठीक है। उस तरह से यहाँ पे और भी नेम दिया गया है, जैसे window, file, folder, desktop, wallpaper. इसमें ढूंढना है कि ये कहाँ पे है और पेंसिल से उसको क्या कर देना है, इसको कलर कर देना है। जैसे ये क्या है, वॉलपेपर है, तो वॉलपेपर को पेंसिल से पूरा कलर कर दो। उसी तरह से सबको जो भी यहाँ पे नाम दिया गया है इस, इसको इसमें ढूंढना है और उसको कलर कर देना है। एक करके समझाया है, बाकी आपको कर लेना है। तो मैंने आपको दो वर्क दिया, एक, एक यहाँ पे पेज नंबर ट्वेंटी फोर पर दे दिया मैंने, और दूसरा मैंने एक प्रोजेक्ट आपको कहा कि एक डेस्कटॉप स्क्रीन ड्रॉ करो जो फेयर कॉपी में आपको पेस्ट करना है। एक प्लेन पेपर पे उसको बनाओ और फेयर कॉपी में उसको चैप्टर का नाम लिख के डेस्कटॉप स्क्रीन लिख करके और उसको उसमें पेस्ट करके और उसको रखना है, ठीक है। ये सब वर्क करके आपको कंप्लीट करना है और जो भी क्वेश्चन आंसर लिखाए जा रहे हैं उन सभी को आप याद करो, नहीं याद होता है तो बार-बार लिखने का अभ्यास करो ताकि आपको वो याद हो जाए। Thank you, have a nice day.